आज हम आपको बताने वाले हैं कि इन्वेंट्री में आप कैसे काम करेंगे। तो इन्वेंट्री के लिए पहले क्या बनाना है, फिर क्या बनाना है, ऐसे करके हम क्रम से आपको बताते जा रहे हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम आपको पुराने वाले वर्जन में काम करना बता रहे हैं, बेसिक वर्जन में TALLY 5.4 में काम करना बता रहे हैं। तो यहाँ पर अपन ने सबसे पहले एक कंपनी बनाई और कंपनी अपन ने किस टाइप से बनाई वो हम आपको बता देते हैं। ये हमने कंपनी बनाई हुई है। यहाँ पर अपन ने मेंटेन में अपन ने अकाउंट विद इन्वेंट्री रखा हुआ है, मतलब अपन अकाउंट के साथ साथ इन्वेंट्री का हिसाब भी रखना चाह रहे हैं। अब अपन यहाँ पर सेकंड ऑप्शन में जाएंगे इन्वेंट्री इंफॉर्मेशन में, और अपन इन्वेंट्री इंफॉर्मेशन में जाकर एंटर दबाएंगे और यहाँ पर अपन सबसे पहले स्टॉक ग्रुप बनाने वाले हैं कि हमारा जो माल है जिसका हम व्यापार में क्रय विक्रय करते हैं वो किस ग्रुप के अंतर्गत आता है। तो कभी-कभी किसी-किसी के व्यापार में कई प्रकार के सामान का क्रय विक्रय करते हैं, अलग-अलग ग्रुप में उनके पास माल होता है जिसका वो क्रय विक्रय करते हैं, तो बहुत सारे ग्रुप बनाना पड़ते हैं। और यदि आप कहीं जॉब कर रहे हैं वहाँ पर एक ही प्रकार के माल का क्रय विक्रय चल रहा है तो ग्रुप आपको एक या दो ही बनाना पड़ेंगे जैसे वो हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पर माल का पहले ग्रुप बनाएंगे। इसके लिए आप शॉर्टकट की जी सी भी दबा सकते हैं, G for group, C for create, या फिर आप ग्रुप पर जाकर एंटर दबाएं और क्रिएट पर जाकर एंटर दबाएं, तो इससे भी आप ग्रुप क्रिएशन पर पहुंच सकते हैं। यहाँ पर अपन लिखेंगे नेम, नेम के सामने तो ग्रुप का नेम अपन यहाँ पर टाइप कर रहे हैं। <clears throat> माना कि आप किसी किराने की दुकान में जॉब कर रहे हैं, ठीक है। किराने की दुकान में बहुत सारे ग्रुप होते हैं, इसलिए हमने आपको एग्जांपल किराने की दुकान का दिया है। बाकी सारे जगह आप जॉब करेंगे, एजेंसी, मॉल, जहाँ भी आप जॉब कर रहे हैं, फैक्ट्रीज वगैरह में, वहाँ पर दो चार प्रकार के आप ग्रुप शायद देखने को मिलें, लेकिन किराने की दुकान में बहुत सारे अलग अलग प्रकार के माल मिक्स होते हैं, तो बहुत सारे ग्रुप वहाँ पर होते हैं। तो अपन यहाँ पर एक ग्रुप बना रहे हैं मसाला। ऐसे आप कई ग्रुप बना सकते हैं, ठीक है। बिस्किट का अलग बना लेंगे आप, और भी आप दाल चावल जो भी हैं आप सब अलग अलग ग्रुप यहाँ बहुत सारे बनाएंगे। हमने आपको एक ग्रुप बनाकर यहाँ पर दिखाया है, अपन इसे अंडर में प्राइमरी में भेज देते हैं, ठीक है। इसी तरह आप नेम में और भी बहुत सारे ग्रुप हैं जो आपको पता है किराने की दुकान में इनका यूज़ होता है, उन्हें आप यहाँ पर बनाते चलना, ठीक है। तो ऐसे आप बहुत सारे ग्रुप बना सकते हैं। अब अपन वापस आ रहे हैं। ग्रुप बनाने के बाद आपको क्या बनाना है, आप क्रम याद रखना, अगर क्रम भूल जाएंगे तो फिर वो गलत हो जाएगा, फिर आप ये काम नहीं कर पाएंगे। तो ग्रुप बनाने के बाद आपको बनाना है यूनिट ऑफ मेजर्स।
आप यूनिट ऑफ मेजर्स में जाएँगे और क्रिएट पर जाकर एंटर दबा देंगे। यहाँ पर आपको सिंबल लिखना है। सिंबल यानी कि आपकी जो यूनिट का सिंबल क्या है। यूनिट का अर्थ होता है इकाई। आप जो सामान या वस्तु का क्रय विक्रय कर रहे हैं उसकी इकाई क्या है, आप किस इकाई में सामान का क्रय विक्रय करते हैं। एग्जाम्पल अगर अपन देखें तो जैसे दर्जन, किलोग्राम, कुछ चीज़ अपन क्विंटल में लेते हैं, कुछ बोरे, बोरी अर्थात बैग में अपन लेते हैं, कुछ बॉक्स पैकेट इनमें लेते हैं। तो ये इनकी यूनिट यानी इकाई होती है, अपन जिस चीज़ में उस सामान को ले रहे हैं। तो यहाँ पर अपन जैसे एक अपन ने किलोग्राम बना दिए, अपन यहाँ पर कुछ सामान को किलोग्राम में लेंगे। ऐसे अपन जैसे कुछ सामान को पीस में भी लेते हैं, मतलब एक एक करके लेते हैं, तो अपन ने पीस भी बना दिया है, पीस का अपन ने पी लिख दिया है। इसी प्रकार आप यहाँ पर दर्जन, क्विंटल, बैग, पैकेट सब कुछ बना सकते हैं, ठीक है। तो आप बनाते चलना, ऐसे ही बनाना है, तो आप ऐसे ही बना लेंगे। अब अपन वापस आ जाते हैं। अब उसके बाद अपन अगली चीज क्या करना है वो सीख रहे हैं। इसके बाद अपन को बनाना है स्टॉक आइटम। स्टॉक आइटम में हमें विस्तार से लिखना पड़ेगा। <clears throat> विस्तार से मतलब हम जो भी सामान या जो वस्तु को ले रहे हैं या जिसका हम क्रय विक्रय कर रहे हैं उसको पूरी विस्तार से उसकी जो जानकारी है वो यहाँ पर लिखना पड़ेगी। किस कंपनी का सामान है और कितने उसकी गारंटी वगैरह अगर है तो वो। अब जैसे किराने दुकान में तो गारंटी का कुछ काम है नहीं, तो अपन यहाँ पर चलो लिख देते हैं। अपन ने मसाला लिखा था तो मसाले की कंपनी का नाम लिखेंगे अपन। तो मसाला किस कंपनी का है, कौन सा मसाला। एक काम करते हैं, अपन ने मसाला लिखा है एम डी एच। ऐसे आप और भी कई मसालों के नाम जो आपको आते होंगे आप लिखते चलेंगे, ठीक है, आप लिख लेना। अब एम डी एच के आगे आप और भी लिख सकते थे कि कितने ग्राम वाला पैकेट है ये। आप पूरा विस्तार से चूंकि अपन को लिखना है, ये अपन स्टॉक आइटम बना रहे हैं, तो एम डी एच अगर जैसे मसाले का पैकेट आता होगा कहीं 100 ग्राम, 500 ग्राम, 250 ग्राम, 1 के जी जो भी आता हो, तो आप यहाँ पर वो उसकी वो भी लिख सकते हैं कि किस कितने कितने ग्राम वाला पैकेट है, अगर पैकेट है तो। और पैकेट नहीं है वैसा ही ओपन है तो फिर कोई बात नहीं, एम डी एच लिख के ही छोड़ देंगे। फिर आप बाद में जब बेचेंगे खरीदेंगे तो किलोग्राम में तोल कर आप उसको कर लेते हैं। पर अगर पैक वाला है तो फिर, फिर वो एक फिक्स ग्राम का होता है, 100 ग्राम, 50 ग्राम, तो जैसा भी हो, ठीक है। तो आप वो भी यहाँ पर आगे लिख लेंगे विस्तार से, ठीक है।
पेज नंबर वगैरह डले रहते हैं पैकेटों के।
क्या? हाँ बिल्कुल, आप वो भी लिख सकते हैं। आप जैसे आपका जो भी पैकेट का जो, जो भी बेच नंबर आप बता रहे हैं लिखा हो अगर उसमें, तो आप वो भी उसमें लिख सकते हैं। और भी उसकी कोई चीज़ उसमें लिखी है, कोई जो उसका नंबर है, तो वो भी आप यहाँ पर टाइप, पूरा विस्तार से आप टाइप कर सकते हैं। यहाँ बहुत सारी जगह है आपका टाइप करने के लिए, तो आप विस्तार से लिखना जिससे आप उसे अच्छे से समझ सकें कि क्या है, ऐसा आप इसको कर सकते हैं।
यहाँ पर अपन इसे अंडर में, अब चूँकि अपन ने सिर्फ एक ही ग्रुप बनाया था मसाला, अगर अपन ज़्यादा ग्रुप बनाते तो यहाँ पर बहुत सारी लिस्ट ग्रुपों की आ जाती, अपन को उसमें से चुनना पड़ता। अब एक है तो अपन डायरेक्ट मसाला अपन को मिल गया है, अपन मसाले पर जाकर एंटर दबा देंगे, ज़्यादा होते तो एम दबा देते, एम से मसाले पहुँचते, फिर अपन उसको चुन लेते। अब यहाँ पर अपन ने यूनिट दो बनाई थी, एक किलोग्राम और पीस, तो अपन किलोग्राम ले लेते हैं यहाँ पर। अगर आपको कोई पैकेट है तो आप उसको पीस में भी ले सकते थे। क्वांटिटी मतलब मात्रा, माल की मात्रा जो है, पुराना जो माल था बच गया था, ओपनिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस की क्वांटिटी और उसका रेट, ये सब अपन को यहाँ पर लिखना होता है। वैल्यू फिर अपने आप इंटू करके निकाल देगा। माना कि अपना पुराना जो माल था वो दस किलो बच गया था, अपन ने दस लिखा, इंटर दबाएँगे, अपने आप केजी लिखा जाएगा। क्यों? क्योंकि अपन ने वहां पर यूनिट में किलोग्राम ले लिया है, अपने आप आ गया केजी। अब उसके बाद रेट, रेट जो भी हो, कितना रेट है आप लोग बताओ, 160, जो भी रेट हो, ये गलत भी हो सकता है, अपन लोग लिख रहे हैं, अनुमान लगा कर लिख रहे हैं, ठीक है। तो 160 अपन ने लिखा है और इंटू होकर वहां पर सामने वैल्यू आ गई, ठीक है, इस टाइप से। अब एंटर दबाते चलेंगे अपन, अब ये अपना सेव हो चुका है, ऐसे आप एंट्री कर सकते हैं। अब इसके बाद अपन वापस जा रहे हैं एस्केप बटन के द्वारा। अपन एस्केप बटन तब तक दबाते हैं जब तक अपन गेटवे ऑफ TALLY पर ना पहुंच जाएं। गेटवे ऑफ TALLY पर पहुंचने के बाद अब अपन लेजर बनाने वाले हैं, तो लेजर के लिए शॉर्टकट की है A L C. A L C button दबाने के बाद हम लेजर बना सकते हैं। <clears throat> यहाँ पर अपन लिखेंगे नेम, लेजर का नेम, तो एक अपन यहाँ पर परचेज बना लेते हैं। परचेज अकाउंट अंडर में परचेज में ही आता है, तो अपन यहाँ परचेज में ही भेज देते हैं। एक अपन ने सेल्स, अपन ने सेल्स अकाउंट ही बना लिया है। सेल्स अकाउंट अपन अंडर में सेल्स में ही भेजेंगे। अपन ओपनिंग बैलेंस के सामने खाली छोड़ते चल रहे हैं, अगर कोई पुराना बैलेंस होता तो अपन यहाँ पर डाल सकते थे, ठीक है। अपन ने परचेज बनाया और सेल्स बनाया। अब अपन यहाँ पर एक और बना रहे हैं कैपिटल, पुराना कैपिटल है तो अपन उसको ओपनिंग बैलेंस में चढ़ा देंगे, और नया बिजनेस है तो फिर अपन नया कैपिटल की एंट्री करेंगे वाउचर एंट्री में जाकर। अपन अभी ऐसा मान ले रहे हैं पुराना बिजनेस है, ठीक है, तो अपन कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस यहाँ पर चढ़ा देंगे। अपन यहाँ पर लिख देते हैं कैपिटल, अपन ने लिखा है कैपिटल अकाउंट और अंडर में जाएगा कैपिटल में ही, तो अपन यहाँ पर कैपिटल चुन रहे हैं।
अपन ने सी दबाया है। उसके बाद ओपनिंग बैलेंस अपन यहाँ पर डाल देते हैं दो लाख रुपए, जो भी पुराना बैलेंस हो कैपिटल का अपन यहाँ पर वो अमाउंट डाल देते हैं। माना कि पुराना बैलेंस यहाँ पर दो हज़ार रुपये है, सॉरी दो लाख रुपए है, तो अपन ने यहाँ पर दो लाख रुपए डाल दिया है। अब अपन वापस चल रहे हैं वाउचर एंट्री पर। अपन एस्केप बटन तब तक दबाएंगे जब तक अपन गेटवे ऑफ TALLY पर ना पहुंच जाएं। यहाँ पहुंचने के बाद आप वी भी दबा सकते हैं, वी शॉर्टकट है वाउचर एंट्री करने का, या फिर आप वाउचर एंट्री पर जाकर एंटर भी दबा सकते हैं। ये अपन वाउचर एंट्री पर पहुंचे और अपन ने एंटर दबाया। अब अपन वाउचर एंट्री पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर अपन देखेंगे कि सबसे पहले हमें एंट्री करना है परचेस की। तो परचेस के लिए साइड में आप लोग देख लेंगे कि उसका शॉर्टकट क्या है। उसका शॉर्टकट एफ नाइन है, तो आप एफ नाइन दबा सकते हैं या फिर उस पर जाकर माउस से क्लिक भी कर सकते हैं। अपन एफ नाइन बटन दबा रहे हैं अभी। अब यहाँ पर अपन टू में क्या लिखेंगे आप बताओ। बिल्कुल सही है, क्योंकि माल आएगा कैश जाएगा, जाए उसे टू करते हैं तो टू में आएगा कैश। अब हमें अगर कैश का भी अमाउंट की गणना करने के बाद अमाउंट यहाँ पर लिखना है तो अपन अमाउंट अभी कुछ भी लिख देते हैं, बाद में हम इसको ठीक कर देंगे और बाद में अपन लिखेंगे परचेज लिखेंगे। तो यहाँ अपन नेम ऑफ आइटम में अपन क्या परचेज कर रहे हैं, अपन ने चूंकि एक ही बनाया है, जब आप ज़्यादा बनाएंगे तो आप ज़्यादा यहाँ पर लिख लिया करेंगे। अपन एम डी एच बनाए तो अपन एम डी एच यहाँ पर लिख देते हैं। क्वांटिटी अपन कितना ले रहे हैं, माना कि अपन 50 किलोग्राम ले रहे हैं, ठीक है, और रेट माना कि एक सौ साठ रुपये ही है तो रहने देंगे। अगर रेट में कुछ चेंजेस हुआ है तो अपन यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। ये पुराना रेट बता रहा है, जो पिछले बार अपना माल बचा था उसी रेट का बता रहा है। यदि ये रेट अपना थोड़ा ज़्यादा हो गया है, माना गया वन सेवेंटी है, तो अपन यहाँ पर वन सेवेंटी कर देंगे, तो वो अपने आप इंटू करके वहाँ पर अमाउंट चेंज कर देगा। और अगर और भी अगर हमारा और सामान यहाँ पर होता तो यहाँ पर लिखते चलते, वो यहाँ पर नीचे प्लस करके लिख देता है, टोटल लगा देता है। अब हम एंटर दबा देंगे तो ये अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा। और हम देख रहे हैं अपन ने कैश के सामने अमाउंट एक रुपये डाला हुआ था जो गलत था, अपन उसको अब चेंज करेंगे। अपन वहाँ पर अब आठ हज़ार पाँच सौ लिख देते हैं और हम एंटर दबाते हुए चलेंगे और यहाँ पर नरेशन लिख देंगे being goods purchase on cash, यानी नगद माल खरीदा। अब अपन एंटर दबा देंगे और आगे इस टाइप से आप कर सकते हैं, कर लेंगे, किसी को परेशानी नहीं है इसमें। आप सेल्स, ऐसे आप सेल्स करेंगे। अब सेल्स के लिए आप बटन दबाओ एफ एट और यहाँ अपन बाय में लिखेंगे कैश आएगा हमारे पास, तो बाय अपन कैश लिख देते हैं। आप कैश नहीं पता कितना है तो एक रुपये लिख देते हैं अपन लोग। और यहाँ अपन लिखेंगे क्या अपन बेच रहे हैं, अपन एम डी एच बेच रहे हैं। अपने पास कितना था, अपने पास एम डी एच जैसे कि मानकर चलो साठ किलोग्राम है, साठ कैसे है, पचास तो अपन ने अभी लिया है और दस पुराना बच गया था वो, तो साठ है। अपन अब साठ में से जो भी बेचना चाहें बेच सकते हैं। अपन ऐसा करते हैं अपन चालीस बेच देते हैं तो चालीस बेच दिया और इसका रेट अपन कितने बेचना है तो वो औसत रेट बता रहा है one six eight point three three. औसत कैसे है? जो दस किलो जो अपना है वो पुराने रेट पर था, वन सिक्सटी के रेट पर था, और अपन ने और लिया है वो अपन ने वन सेवेंटी के रेट पर लिया है, तो इनका उसने रेट का पूरा औसत निकाल दिया है। तो टोटल हमें पूरा सामान पड़ा है one sixty eight rupees thirty three पैसे का, तो उसने ऐसा औसत निकाला है। पर अब हम कितने बेचना चाह रहे हैं ये अपन यहाँ पर लिखेंगे। अपन माना कि इसको बेच रहे हैं वन एट्टी में, तो यहाँ पर इंटू होकर यहाँ लिखा जाएगा। इस टाइप से आप अगर अमाउंट चेंज करेंगे तो वो खुद अपने आप इंटू कर कर सामने अमाउंट चेंज कर दिया करेगा। अब आपको ऊपर एक रुपये आपने लिखा था पहले, अब उसको चेंज करना है तो यहाँ पर आप सात हज़ार दो सौ कर देंगे। ये अपन ने यहाँ पर सात हज़ार दो सौ कर दिए हैं और अपन यहाँ नरेशन में लिखेंगे being good sold on cash, नगद माल बेचा। बस इस टाइप से आप एंट्री कर सकते हैं।